नमस्कार, मैं एसके राजीव patna स्टूडियो से आप न्यूज़ 22 स्कोप इस वक्त देख रहे हैं और जिस खबर को लेकर के इस वक्त हम चर्चा करेंगे वो खबर बिहार बीजेपी से जुड़ी हुई है। दरअसल में चाहे वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों, चाहे देश के गृह मंत्री अमित शाह हों, इन लोगों की कोशिश लगातार यह रहती है कि किस तरीके से बीजेपी को और ज़्यादा से ज़्यादा विस्तारित किया जा सके। और यही वजह है कि Bihar में विधिवत बीजेपी ने आज से दो महीने पहले सदस्यता अभियान की शुरुआत की। बड़े पैमाने पर उसमें विज्ञापन भी निकाला गया, होर्डिंग्स लगाए गए, लेकिन उसके बावजूद जिस तरीके से बीजेपी का सदस्य लोगों को बनना चाहिए उस तरीके से बीजेपी में लोग जुड़ नहीं पा रहे हैं। और यही वजह है कि बीजेपी का जो प्रदेश नेतृत्व है वो इस मुद्दे को लेकर परेशान है। दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है कि भले ही दिलीप जायसवाल को प्रदेश अध्यक्ष का प्रभार दिया गया हो या फिर प्रदेश अध्यक्ष उनको बनाया गया हो, लेकिन वाकई में आज भी प्रदेश अध्यक्ष का की कमान जो है वो सम्राट चौधरी के हाथ में है और सम्राट चौधरी के इशारे पर ही सारा काम हो रहा है। और यही वजह है कि चाहे आप मीडिया पैनलिस्ट का देख लीजिए या फिर जो पार्टी में जो संगठन के जो लोग हैं उसमें से किसी का बदलाव अभी तक नहीं किया गया है। जो सम्राट चौधरी के समय जो टीम बनाई गई थी वही टीम आज भी काम कर रही है। आखिर क्या इसके पीछे की वजह है? patna में बीजेपी बीट जो है वो विवेक देखते हैं, हम विवेक से बात करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। विवेक, सबसे पहले तो ये बताइए कि बीजेपी जो सदस्यता अभियान की शुरुआत की थी उसमें वो फ्लॉप रही है, उस तरीके से सदस्य नहीं बन पा रहे हैं, उस तरीके से सदस्य जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो आखिर देश और दुनिया की जो नंबर वन पार्टी होने का दावा करती है बीजेपी, उसके दावे में कितनी सच्चाई है?
बिल्कुल, जिस तरीके से सदस्यता अभियान का जो रेस देखने को मिला था उस समय के एक करोड़ का लक्ष्य लिया गया था कि Bihar में हम एक महीने के भीतर में, एक महीने के भीतर में हम एक करोड़ लक्ष्य पार कर पाएंगे, लेकिन जो अभी तक जो है तीस लाख भी लगभग नहीं हुआ होगा। और ऐसे में जो उनका सदस्य बनाने का एक और नया ट्रिक था, जो तमाम प्रवक्ताओं को ये टास्क दे दिए थे कि आप प्रदेश कार्यालय में कोई भी आएगा उसका मोबाइल लीजिए और फ़ोन करिए। अब हम भी जब बाइट कवर करने के लिए वहाँ पहुँचे थे तो हमारे फ़ोन से भी लेकर जबरन सदस्यता बनाया जाता था।
अच्छा,
यानी कि साफ तौर पे वो सदस्यता भी जो हो बनाई जा रही है उसमें भी घोटाले हैं। यानी घोटाले एक तरफ जो लालू प्रसाद यादव को जो कहा जाता है चारा घोटाला है, लेकिन बीजेपी अभी सदस्यता अभियान में महा घोटाला कर रहा है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं जो सदस्यता अभियान को लेकर जो दिलीप जायसवाल का,
ये विवेक, आप तो बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। ये अगर वाकई में ऐसा है तो बीजेपी ने तो प्रवक्ताओं की तरफ फौज, भाई वहाँ तो पत्रकार जाते ही हैं मिलने के लिए, तो वो लोग भी मोबाइल लेकर के कॉल करते हैं। इसका मतलब वाकई में ये जो लोग जो लगातार दावा कर रहे हैं घोटाले का और लालू प्रसाद यादव या फिर अन्य पार्टियों पर जो लगाते हैं, ये तो बीजेपी में वाकई सबसे बड़ा घोटाला है, ये सदस्यता अभियान घोटाला।
बिल्कुल इसको सदस्यता अभियान इसलिए घोटाला कहा जा सकता है कि अगर निजी कार्यक्रम में भी दिलीप जायसवाल पहुंचते थे, चाहे सम्राट चौधरी हो चाहे विजय कुमार सिन्हा हो, ऐसे जो तमाम जो नेता पहुंचते थे उस समय वहीं भरी मंच पर से कहते थे लोग अपने मोबाइल निकालिए और एक नंबर डायल करिए, उस नंबर पे मिस कॉल मारिए। जो टोल फ्री नंबर है उस पर नंबर पे मिस कॉल मारिए और बीजेपी का सदस्य बने। अब उनको पहले नहीं बताया जाता था कि आप बीजेपी के सदस्य बने, एक नंबर डालिए, उसको लगता था कि बीजे दिलीप जायसवाल अपना नंबर जारी कर रहे होंगे, हमको समस्या होगा तो उसका निदान करेंगे। लेकिन वो नंबर इसलिए जारी किया जाता था कि सदस्य बने और जबरन सदस्यता सदस्यता अभियान में वो शामिल करवा रहे हैं लोगों को। अभी अभी देख रहे होंगे कि बीजेपी के जो तमाम जो नेता हों, चाहे छोटे कार्यकर्ता हों, प्रवक्ता हों, उनके गाड़ी के पीछे एक बड़ा सा होर्डिंग रहेगा और तमाम जो अभी न्यूज़ चैनल है उसमें भी विज्ञापन दिए हुए हैं कि बीजेपी का सदस्यता बने। लेकिन बीजेपी का जो जो डेटा रखा गया था कि एक करोड़ का, वो अभी तक सार्वजनिक नहीं किया जा रहा। प्रभारी बनाया गया जीवेश कुमार का और जीवेश कुमार को प्रभारी बनाया गया और दिलीप जायसवाल इसका नेतृत्व कर रहे हैं। ऐसे में लेकर नो कहीं जो दिलीप जायसवाल पूरी तरीके से अपने वादों पर भी बिखर बिखर आ रहे हैं। बीते दिन उनसे जब हमने बातचीत की कि अभी तक कितना सदस्यता अभियान, तो वो सीधे भड़क उठे, क्या है कि सदस्यता अभियान तो कब हम कहे थे कि एक करोड़ के लक्ष्य, यानी अपने बाद वो जो बयान है बयान से भी मुँह कर जाते हैं। यानी कि कहीं ना कहीं जो सदस्यता अभियान के अंदर जो महाघोटाला हो रहा है।
नहीं, और विवेक, मैं जो देख पाता हूँ कि अमूमन जहाँ पर सम्राट चौधरी रहते हैं वहाँ दिलीप जायसवाल का कद छोटा हो जाता है, जबकि प्रदेश अध्यक्ष है, और मैंने देखा है कि सम्राट चौधरी से ही ज़्यादा मशवरा ये करते हैं। तो क्या ये माना जाए, ये चर्चा भी है आम लोगों के बीच कि भाई भले ही दिलीप जायसवाल अध्यक्ष हों, लेकिन आज भी पार्टी की कमान जो है वो सम्राट चौधरी के ही हाथ में है।
बिल्कुल, अभी सम्राट चौधरी को इसलिए कमान में वो जो दिलीप जायसवाल को लाया गया था कि जो 2020 में जो विधानसभा चुनाव हुई थी और 2019 में जो लोकसभा चुनाव हुई थी, उस समय प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल थे और संजय जायसवाल के नेतृत्व में अच्छा बीजेपी के यहाँ परफॉर्मेंस मिला था। और ऐसे में वैश्य के समाज के सहारे जो इस बार भी है कंधा पार लगाना चाहती है बीजेपी 2025 में, दो, 2024 में उसका हास्य देखने को मिल गया कि सम्राट चौधरी को जो लवकुश समीकरण जो वोट बैंक जो कहा जाता है नीतीश कुमार के पार्टी के लेकर, लेकिन नीतीश कुमार उसमें तो सफल रह गए, उनके जो बारह एमपी जीते। और ऐसे में अब जो जो अभी भी जो निर्णय लिया जा रहा है वो बिना सम्राट चौधरी से पूछ के नहीं निर्णय नहीं लिया जा रहा। वो चाहे विधानसभा के उपचुनाव को कैंडिडेट की घोषणा हो, उस समय भी सम्राट चौधरी के आवास पर बैठक हुई, उसके बाद ही निर्णय लिया गया कि किनको कौन सा सीट देना है। दो सीट पहले ही फाइनल कर लिया गया, तरारी और रामगढ़ सीट, और एक जो सीट था बच गया था वो बेलागंज, बेलागंज दे दिया गया। और पहले ही जो थे मांझी ने अपना उम्मीदवार इमामगंज में उतार दिए थे। ऐसे में कहीं ना कहीं जो कहा जाए तो सम्राट चौधरी बीजेपी को आगे फेस कर रहे हैं, सिर्फ जो एक झुंझुना की तरह दिलीप जायसवाल को बैठा दिया गया। दिलीप जायसवाल कुछ भी करते हैं तो सम्राट चौधरी से जरूर राय मशवरा करते हैं।
अच्छा, ये भी देखा गया है कि अमूमन चूँकि हम लोगों ने भी लंबे समय तक कवर किया है बीजेपी और भी अन्य बीटों को, तो ये देखा गया जाता है कि भाई जो नए प्रदेश अध्यक्ष आते हैं तो वो अपने लोगों को लाते हैं, जितने भी, चाहे वो मीडिया पैनलिस्ट हों, चाहे जो प्रवक्ता हों या फिर जो संगठन से जुड़े हुए लोग हों, वहाँ पर जो है वो अपने लोगों को लाते हैं। तो लेकिन दिलीप जायसवाल के अध्यक्ष बने हुए लगभग दो महीने से ज़्यादा का वक्त हो चुका है। अभी तक दिलीप जायसवाल ने कहीं पर भी कोई बदलाव नहीं किया है, न संगठन में, न मीडिया में, न प्रवक्ता में, तमाम लोग सम्राट चौधरी के ही हैं। तो क्या यह माना जाए कि वाकई में दिलीप जायसवाल के पास या तो वो संगठन नहीं है अपना, या फिर उनके लीडरशिप में कहीं ना कहीं से कोई अभाव है और यही वजह है कि जो सम्राट चौधरी की टीम है वही टीम काम कर रही है?
बिल्कुल, अभी उनको तीन महीना लगभग होने जा रहा है प्रदेश अध्यक्ष बनने के लिए, और ऐसे में उन्हें तो संगठन में एक भी बदलाव किए हैं, चाहे वो मीडिया पैनलिस्ट की बात कर लिया जाए, चाहे आप जो प्रदेश में उपाध्यक्ष हो या कौन से प्रकोष्ठ के किसको प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाएगा जाएगा, युवा प्रकोष्ठ को किसको बनाया जाएगा, या महिला प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष हों जो अभी हैं धर्मशिला गुप्ता जो राज्यसभा सांसद हैं और उस समय सम्राट चौधरी के ही समय से बने हुए हैं। ऐसे में लेकर जो कुछ भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया, ऐसे में बदलाव नहीं किया गया तो इसके सीधे साधा कह सकते हैं कि सम्राट चौधरी के इशारों पर सारा काम हो रही है। सिर्फ एक वोट बैंक के लिए इनको ला दिया गया दिलीप जायसवाल को, और दिलीप जायसवाल के सहारे जो है बीजेपी नैया पार लगाना चाह रही है 2025 में। अब ऐसे में तो जो एक प्रदेश अध्यक्ष का दायित्व होता है कि अपने संगठन को कैसे मजबूत करे, और लगातार मीडिया जब से वो प्रदेश अध्यक्ष बने तब से लगातार कहते हैं कि हम हम हमें राजनीति की कोई ज्ञान नहीं है, लेकिन राजनीति का ज्ञान अगर संगठन में बदलाव करते हैं तो देखना होगा, लेकिन संगठन में तो बदलाव नहीं कर रहे हो। कहे थे कि नवंबर के समय तक हम संगठन बदलाव कर लेंगे, लेकिन अक्टूबर के लास्ट माह है, अक्टूबर के लास्ट एक दो दिन के बाद नवंबर स्टार्ट हो जाएगा। तो ऐसे में नहीं नहीं लगता है कि जो सम्राट चौधरी ही के टीम है जो पूरा वही काम कर रहा है और दिलीप जायसवाल सिर्फ मुखौटा बने हुए हैं। दिलीप जायसवाल कल भी मीडिया का जो प्रदेश सम्राट चौधरी के आवास पर मीडिया लोग के लिए एक गुप्त बैठक बुलाई गई थी, उस समय भी देखे थे दिलीप जायसवाल जब पहुंचे थे तो बड़े साहब भाई साहब प्रणाम करके जो एक रहदा ओहदा होना चाहिए कि अगर उम्र में दिलीप जायसवाल उनसे बड़े होंगे, लेकिन दिलीप जायसवाल खुद सम्राट चौधरी को बड़े भाई कह रहे हैं। तो ऐसे में कहने कहा जाता है कि ये जो दिलीप जायसवाल पूरी तरीके से खाली एक पुतला की तरह उनको बना दिया गया है, जैसे मनमोहन सिंह को और सोनिया गांधी, मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री हुआ करते थे और सोनिया गांधी रिमोट कंट्रोल करती थी, उसी तरीके से इनको सिर्फ नाम का प्रदेश अध्यक्ष है, काम कोई और कर रहा है।
देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी विवेक अभी दे रहे थे कि वाकई में दिलीप जायसवाल जो हैं वो रिमोट से चलने वाले प्रदेश अध्यक्ष हैं। और एक चर्चा जो अभी विवेक ने की वो बहुत बड़ी खबर है कि कहीं ना कहीं से बीजेपी में सदस्यता अभियान को लेकर के एक बड़ा घोटाला सामने आ रहा है और जो प्रदेश नेतृत्व है वो फर्जीवाड़ा करके, जो हमारे रिपोर्टर हैं इनके अनुसार अगर माना जाए तो वो अपने आला नेतृत्व को खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सबके बीच अगर वाकई में इसमें सच्चाई है तो आने वाले दिनों में जो भाजपा खुद को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की सबसे बड़ी पार्टी बताती है, उस भाजपा को Bihar में शायद अपना ज़मीन फिर से तलाशना पड़ सकता है। अगर आपको हमारा ये कार्यक्रम अच्छा लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए। हमारे YouTube channel news 22 state को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने सहयोगी राजेश के साथ इसके राजीव को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।